आज हम बात करेंगे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री की। तो इसमें क्या होता है कि यहाँ पे हम डील करते हैं कि जो स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन है, ये स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन यूज होती हैं to produce are use to produce electricity. Electricity बनाने में हम लोग स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो ये बात हम इसमें पढ़ते हैं, और दूसरी बात ये करते हैं कि जो नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस हैं, उनमें भी हम उनको प्रोसीड करा सकते हैं। They can be carry out using electricity. दो चीज़ों की हम डिस्कशन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में करते हैं। फर्स्ट कि स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन जो थी उनसे हम लोग इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करें, और सेकंड जो नॉन स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शंस हैं उनको हम कराएं यूजिंग इलेक्ट्रिसिटी। दो चीज़ें हम इसमें पढ़ते हैं। अब क्या होता है कि पहली बात तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि स्पॉन्टेनियस का मतलब क्या है। तो स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन वो रिएक्शन होती है जो खुद से हो जाए, जो खुद से हो जाए। मतलब हमें इन रिएक्शन को कराने के लिए कोई एक्स्ट्रा एनर्जी देने की ज़रूरत नहीं है। ये एनवायरनमेंट में अगर ये दो केमिकल मिल गए तो आपस में ये खुद से ही रिएक्ट कर लेंगे, इनको कोई एक्सटर्नल फोर्स की ज़रूरत नहीं है। नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन क्या होती है? ये वो रिएक्शन होती हैं जो खुद से नहीं होती, पर इनके साथ हम ज़बरदस्ती करें, कहने का मतलब ये है इन पे हम फोर्स अप्लाई अगर करेंगे तो ये रिएक्शन होने लगेंगी। तो नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन का मतलब ये हो गया।
तो नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन को हम कैसे कराएं, इलेक्ट्रिसिटी इसके ऊपर अप्लाई करके कराएं। तो ये दो चीज़ें हम इसमें पढ़ते हैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में। अब क्या है, यहाँ पे जो स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन है उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में जो डिवाइस हम यूज करते हैं, उस डिवाइस का को हम कहते हैं गैल्वेनिक सेल, या इसी को नाम दे दिया जाता है वोल्टाइक सेल। अब ये गैल्वेनिक और ये जो वोल्टा थे, ये शुरुआत के साइंटिस्ट थे जिन्होंने क्या किया था, केमिकल रिएक्शन का इस्तेमाल करके इलेक्ट्रिकल एनर्जी बनाई थी। इन्हीं के नाम पे फिर इन सेल्स का नाम हो गया। तो ये होगी इसकी बात। अब दूसरी बात हम करते हैं कि यहाँ पे नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन को कराने में हम क्या करते हैं, उनको नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन को कराने के लिए हम इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करते हैं। और ऐसी डिवाइस को, ऐसी हम जो डिवाइस होएगी, ऐसी डिवाइस को हम कहेंगे इलेक्ट्रोलाइटिक सेल, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। तो दो चीजें होगी, गैल्वेनिक सेल या फिर वोल्टाइक सेल, और यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। ये एक दूसरे के बिल्कुल ऑपोजिट हैं। ये तो क्या करती है, केमिकल रिएक्शन से इलेक्ट्रिसिटी बनाती है, और ये क्या करती है, इलेक्ट्रिसिटी से केमिकल रिएक्शंस को कराती है। तो ये दो चीज़ें हैं, ये दो चीज़ें हमें और डिटेल में पढ़नी है। अभी क्या होता है कि एक होती है electrochemical cell, electrochemical cell, electrochemical cell जो होती है उसके ही ये दो प्रकार हैं। एक तो है गैल्वेनिक सेल, गैल्वेनिक या फिर वोल्टाइक और इलेक्ट्रोलाइटिक। तो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के दो प्रकार होते हैं, एक तो है गैल्वेनिक और वोल्टाइक, या फिर इसको गैल्वेनिक कह लें या फिर वोल्टाइक कह लें, और दूसरी है इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। ये दो प्रकार होते हैं। इसमें हमने जान लिया कि यहाँ पे क्या होता है, केमिकल रिएक्शन से इलेक्ट्रिसिटी बनती है, इलेक्ट्रिसिटी बनती है। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे होता है कि इलेक्ट्रिसिटी से क्या होती है, केमिकल रिएक्शन होती है, जो कि पहले नॉन स्पॉन्टेनियस थी। नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन को इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करके इसमें बनाया जाता है। अभी तक हमने ये जाना है। अभी ये वर्क कैसे करते हैं, कैसे काम करते हैं, तो उसको पढ़ने के लिए हम शुरू करते हैं आगे। तो तब तक मैं इसको मिटा देता हूँ, फिर आगे बात करते हैं हम लोग। देखिए अभी हम बात करते हैं कि किस प्रकार से ये दोनों चीज़ें काम करती हैं, उसकी हम बात करना शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने बात करी डैनियल सेल, आपने नाम सुना होगा, डैनियल सेल 11th class में पढ़ी थी आपने। तो इसमें क्या होता है, ये हमने लिया बीकर, इधर भी एक बीकर ले लिया। लेफ्ट तरफ के बीकर में हमने ले ली जिंक की रोड, यहाँ पे किसकी रोड ली, जिंक की। और राइट तरफ के बीकर में हमने ले ली कॉपर की रोड, ये ले ली हमने कॉपर रोड। इन दोनों रोड्स को हमने कनेक्ट कर दिया वायर के साथ, इसको नाम देंगे कनेक्टिंग वायर। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। अब ये ऊपर से तो कनेक्टेड है वायर के साथ में, और इंटरनली जो कनेक्शन होगा इनका वो होगा सोल्ट ब्रिज के साथ। इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। अभी के लिए जान लेते हैं कि यहाँ पे इंटरनली कुछ होता है, उसको हम कहते हैं सोल्ट ब्रिज। ये क्या हो गया, सोल्ट ब्रिज, ठीक है। इसमें Zn वाले में Zn का ही सॉल्यूशन होता है, वो होता है जिंक सल्फेट सॉल्यूशन का एक्वस सॉल्यूशन। और यहाँ पे कॉपर वाले में कॉपर का ही सॉल्यूशन होता है, that is copper sulphate का एक्वस सॉल्यूशन। जैसा कि हम जानते हैं ये भी आयनिक कंपाउंड है और ये भी आयनिक कंपाउंड है, बोथ are ionic compound.
तो आयनिक कंपाउंड में पानी अगर हमने डाल रखा है तो ये क्या होएगा, आयनाइज होंगे या फिर डिसोसिएट होंगे, डिसोसिएट होंगे, डिसोसिएट। तो इस डिसोसिएशन के कारण क्या होगा, यहाँ पे ये जो कॉपर है वो Cu2 positive की फॉर्म में है और जो सल्फेट आयन है वो SO4 2- की फॉर्म में है। सिमिलरली यहाँ पे ये जो डिसोसिएट हुए हैं यहाँ पे Zn2 positive की फॉर्म में है और SO4 2- की फॉर्म में। तो इस तरफ इस बीकर में Zn2 positive और SO4 2- के आयंस हैं और उस तरफ SO4 2- और Cu2 positive के आयंस प्रेजेंट हैं। यहाँ तक हमें बात समझ में आ रही है। इसके बाद अगर हम बात करें तो कैसे काम करता है ये, यहाँ पे हमने जाना था 11th class में कि ये जो जिंक है, जिंक की रोड है जो सॉलिड फॉर्म में है, ये सॉलिड जिंक जो होता है ये डिसोसिएट होता है इन Zn2 positive aqueous ion और ये इलेक्ट्रॉन देता है। ये जिंक ने क्या किया, यहाँ पे Zn2 positive ion बनाया और Zn2 positive बना तो साथ में दो इलेक्ट्रॉन निकले, वो दो इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, वो ऊपर जाते हैं इधर। ये इलेक्ट्रॉन जो आए हैं ये जाएंगे उस डायरेक्शन में, ठीक है। अब हमने ये जान लिया कि इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं जिंक से कॉपर की तरफ, जिंक से कॉपर की तरफ इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं। तो एक बात हमें पता होनी चाहिए, वो क्या है कि करंट की direction, current direction is opposite to direction of electron, direction of electron. तो ये हमें पता होना चाहिए, फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा। तो इस हिसाब से अगर मैं कहूँ कि अगर जिंक से कॉपर की तरफ इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं तो करंट की डायरेक्शन क्या होगी, तो करंट की डायरेक्शन होगी कॉपर से जिंक की तरफ। तो करंट फ्लो हो रहा है इधर से उधर। यहाँ तक हमें बात समझ में आ रही है। अब हम देखें कि ये इलेक्ट्रॉन गया यहाँ पे इसके पास, कॉपर के पास, इस पे नेगेटिव चार्ज है और यहाँ पे ये नेगेटिव चार्ज किसके पास आएगा, ऑब्वियसली बात है नेगेटिव के पास तो जाएगा नहीं, पॉजिटिव के पास आएगा। तो Cu2 positive जो है वो दो इलेक्ट्रॉन लेता है और क्या बनाता है, Cu solid. तो Cu solid बनते हैं, तो Cu solid यहाँ पे जमा होंगे और ये जो है इस पे जमा होने के कारण ये जो इलेक्ट्रोड है वो थिक होने लगेगा। वो क्या होने लगेगा, थिक। सिमिलरली यहाँ से जिंक क्या हो रहा था, टूट रहा था। जिंक पहले जिंक की रोड में जो सॉलिड जिंक था वो सॉलिड जिंक क्या कर रहा है, डिसोल्व हो रहा है। जैसे आपका नमक जो होता है वो डिसोल्व होता है तो क्या होता है, नमक जब डिसोल्व होता है तो हमारा ये वो पानी में दिखाई देना बंद हो जाता है, तो वो दिखाई देना बंद हो जाएगा, तो ये क्या होगा, ये थिन होता रहेगा, डिसोल्व होते होते ये थिन होता रहेगा। ये क्या होगा, ये होगा थिन, वो होगा थिक और ये होगा थिन। यहाँ तक हमें बात समझ में आई। अगर हम यहाँ पे बात करें कि ऑक्सीडेशन हो रहा है कि रिडक्शन हो रहा है, उसकी बात अगर हम करें तो हमने रेडॉक्स रिएक्शन जब पढ़ी थी 11th class में तो वहाँ पे ये देखा था कि जब रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, जिंक से Zn2 positive ion बना है और इलेक्ट्रॉन बने हैं, इलेक्ट्रॉन निकले हैं, तो इलेक्ट्रॉन जब निकलते हैं, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन जब होता है तो वो होता है ऑक्सीडेशन। तो जिंक में क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन। और जब एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, जैसे कि यहाँ पे कॉपर में हो रहा है, उसको कहेंगे हम लोग रिडक्शन। तो हम कह सकते हैं कि रिडक्शन किसका हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है कॉपर का और ऑक्सीडेशन हो रहा है जिंक का। हमने ये रेडॉक्स रिएक्शन में जाना था कि ऑक्सीडेशन जिस इलेक्ट्रोड पे होता है, ऑक्सीडेशन पूरा लिख देते हैं, डेशन जिस इलेक्ट्रोड पे होता है उसको हम बोलते हैं एनोड, और रिडक्शन जिस इलेक्ट्रोड पे होता है, रिडक्शन जिस इलेक्ट्रोड पे होता है उसको बोलते हैं कैथोड। ठीक है, तो आप इसको OA से याद कर सकते हैं और इसको RC से। ठीक है, एक सॉन्ग होता था OAO, तो उस OAO song से आप इसको याद कर सकते हैं। ऐसे रिचार्ज वगैरह कुछ शॉर्ट फॉर्म समझ के RC से इसको याद कर सकते हैं कि रिडक्शन होगा तो कैथोड होगा और ऑक्सीडेशन होगा तो एनोड होगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि एनोड पे क्या है, तो एनोड पे है जिंक और कैथोड पे क्या है, कॉपर। तो आपसे पूछें कि कैथोड पे क्या हो रहा है, तो कैथोड पे हो रहा है रिडक्शन, किसका, Cu2 positive ions का, और एनोड पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन, किसका, जिंक का, जिंक उसका। ठीक है, यहाँ तक हमें बात समझ में आई। अब आगे अगर हम बात करें तो देखिए क्या है, अभी इसी में अगर हम देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं उस डायरेक्शन में, और यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे ये जो है बल्ब वगैरह लगा दूं तो ये बल्ब क्या होगा, ग्लो होगा, क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं, यहाँ से इलेक्ट्रॉन फ्लो होंगे तो ये क्या होगा, ग्लो होगा। अगर ये ग्लो हो रहा है इसका मतलब क्या है, ये जो रिएक्शन हुई, इस रिएक्शन से क्या है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हुई, तभी तो बल्ब जला। अगर इसको ओवरऑल रिएक्शन लिखना चाहें हम लोग तो क्या लिखेंगे, ये प्लस ये इलेक्ट्रॉन इस इलेक्ट्रॉन से कैंसिल हो जाएगा। आपको पता ही होगा कि लेफ्ट हैंड साइड जो होता है वो राइट हैंड साइड से कैंसिल हो जाता है, ठीक है, और लेफ्ट हैंड साइड में जो जो चीज़ें हैं वो जुड़ जाती हैं, ऐसे ही राइट हैंड साइड में जो जो चीज़ें हैं वो भी जुड़ जाती हैं। तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में ये चीज़ है और ये चीज़ है, ये क्या होगा, zinc solid plus Cu2 positive aqueous, ऐसे कन्वर्ट हो रहा है ये Zn2 positive aqueous plus में Cu solid. ये हो गया भाई, ये है ओवरऑल रिएक्शन, ओवरऑल रिएक्शन, ठीक है, ओवरऑल रिएक्शन हो गई। अब अगर हम ऐसा कर दें कि इसी में एक्सटर्नल बैटरी लगा दें, हमने याद हो तो मैंने बात करी थी कि इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में हम बाहर से इलेक्ट्रिसिटी अप्लाई करेंगे और जो नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है उस रिएक्शन को हम कराएंगे, तो ये होता है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें बाहर से इलेक्ट्रिसिटी को अप्लाई करेंगे और बाहर से इलेक्ट्रिसिटी को अप्लाई करने से क्या होगा, ये रिएक्शन पे क्या फ़र्क पड़ेगा वो हम धीरे धीरे देखेंगे। देखिए क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। मैंने क्या किया है, यहाँ पे बैटरी लगाई, यहाँ पे बैटरी लगा देता हूँ मैं। देखिए ये अप्लाई कर दी मैंने बैटरी, इलेक्ट्रॉन पहले बह रहे थे यहाँ से, ठीक है। तो ये बैटरी, ये नेगेटिव पोल है और ये पॉजिटिव पोल है, मतलब इलेक्ट्रॉन इस बैटरी से ये इस इधर से आ रहे हैं, यहाँ से इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन किधर जाएंगे, ये इलेक्ट्रॉन जाएंगे इस डायरेक्शन में, ठीक है, इस तरफ। और पहले वाले जो इलेक्ट्रॉन थे वो जा रहे थे उस तरफ, अब जो बैटरी लगाने के बाद इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं वो इस तरफ जिंक की तरफ आ रहे हैं। तो जो बैटरी से इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं वो जिंक की तरफ आ रहे हैं, ठीक है। अब ये जो बैटरी है, इस बैटरी का नाम भी दे देते हैं बैटरी। ये जो बैटरी है इसका जो पोटेंशियल है उसका नाम देते हैं ई एक्सटर्नल। हाँ, अभी पोटेंशियल की बात करते हैं, पोटेंशियल क्या होता है। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ से जिंक से इलेक्ट्रॉन जा रहे थे कॉपर की तरफ पहले, तो तब क्या हो रहा था कि जिंक से कॉपर की तरफ जो इलेक्ट्रॉन जा रहे थे उनकी कुछ पावर थी, उसका कुछ पोटेंशियल था, ठीक है। उस पोटेंशियल के कारण कुछ भी हो सकता है, वो कम हो सकता है, ज़्यादा हो सकता है। इस केस में जो पोटेंशियल था इस सेल का पोटेंशियल जो था वो था 1.10 वोल्ट, ठीक है। इस जिंक की और कॉपर की सेल का ये पोटेंशियल होता है। ये पोटेंशियल को आप पावर समझ सकते हैं, इतनी पावर थी इसकी जाने की। अब हमने जो बैटरी लगाई है उसका पोटेंशियल हमने रख दिया है, वो क्या है, ई एक्सटर्नल। ये ई एक्सटर्नल जो हमने लगाया है वो कम भी हो सकता है और ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। इससे तो तीन केस हम पढ़ेंगे इसमें। फर्स्ट केस जो हम बात करेंगे, केस फर्स्ट, जब ये ई एक्सटर्नल जो बैटरी वाला है वो स्मॉल हो ई ऑफ सेल से, सेल का जो ई था उससे स्मॉल अगर ये होगा तो क्या होगा, उसकी हम बात करते हैं। देखिए इसका जो पोटेंशियल है वो 1.10 वोल्ट है और इसका पोटेंशियल कम है, कम आप कितना भी ले सकते हैं, एक ले लो, 0.5 ले लो, 0.6 ले लो, एनीथिंग you want, ठीक है। तो मैं ले लेता हूँ यहाँ पे 0.5 वोल्ट। अब देखो एक बंदा रस्सा खींच रहा था इस डायरेक्शन में, मान लो उसका फोर्स था 1.1 वोल्ट। जब वो अकेला खींच रहा था तो जो रस्सी पे फोर्स कितना लगा हुआ था, इस डायरेक्शन में फोर्स जो लगा हुआ था वो था 1.1 वोल्ट। पर अगर उधर से वो कोई बंदा आता है और वो उसका फोर्स कम है, वो फोर्स अप्लाई करता है 0.5 वोल्ट, तो अब ओवरऑल फोर्स की अगर मैं बात करूँ तो वो ओवरऑल जो फोर्स होगा वो कितना बचेगा, वो ओवरऑल फोर्स बचेगा 0.6 वोल्ट इस डायरेक्शन में, ठीक है।
तो कहने का मतलब ये है कि जितना ये फोर्स आया है उतना ही ये कैंसिल हो जाएगा, तो ओवरऑल जो फोर्स बचेगा वो बचेगा, ओवरऑल जो यहाँ पे बचेगा वो 0.6 वोल्ट बचेगा। पहले इतने फोर्स से इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे थे जिंक से कॉपर की तरफ, अब ये अप्लाई करने के बाद कम पावर से, कम पोटेंशियल से फ्लो हो रहे हैं। अगर ये कम पोटेंशियल से फ्लो हो रहे हैं तो जो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन है, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होगा, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होगा, स्लो हो जाएगा, slow. Similarly flow of current भी क्या होगा, करंट भी क्या होगा, स्लो हो जाएगा। हालांकि डायरेक्शन सेम ही रहेगी क्योंकि ज़्यादा ताकत अभी इस डायरेक्शन वाले इलेक्ट्रॉन्स की है। ये जो जिंक से कॉपर की तरफ जा रहे थे उनकी ताकत 1.1 वोल्ट है, ठीक है, और जो यहाँ से बैटरी लगाई है उसकी ताकत कम है, तो ओवरऑल अभी भी डायरेक्शन उसकी क्या रहेगी, उसी डायरेक्शन में रहेगी। तो डायरेक्शन अभी क्या है, अगर डायरेक्शन की बात करें तो डायरेक्शन देखो, इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन तो है जिंक से कॉपर, और करंट की डायरेक्शन है कॉपर टू जिंक, ठीक है। अब हम बात करते हैं केस सेकंड की। ये था केस फर्स्ट, ये केस फर्स्ट हमने पढ़ लिया। अब केस सेकंड की अगर हम बात करें, केस सेकंड, तो केस सेकंड में हम रख देते हैं इन दोनों को equal, E external equal to E of cell. अब आपको थोड़ा बहुत आइडिया तो हो ही गया होगा कि यहाँ से कोई बंदा आ रहा है उसका फोर्स 1.10 वोल्ट है, और उधर से कोई बंदा आ रहा है उसका भी फोर्स 1.10 वोल्ट है, तो दोनों का सेम ही फोर्स है और वो आपस में टकराएंगे तो कोई भी मूव नहीं कर पाएगा, एक ही जगह पे स्टॉप हो जाएंगे, ठीक है। तो सिमिलरली यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, वो स्टॉप हो जाएंगे। फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होगा, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा stop. Similarly flow of current भी क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। यहाँ तक हमें बात समझ में आ रही है। तो स्टॉप ही हो गया तो कोई डायरेक्शन बची ही नहीं है, ठीक है। अब लास्ट केस बचता है, ये था सेकंड केस जब ई एक्सटर्नल इक्वल है ई ऑफ सेल के। केस थर्ड बचेगा। अब केस थर्ड में अगर हम बात करें, केस थर्ड में हम बात करते हैं कि ई एक्सटर्नल को अब हम बड़ा कर देते हैं, E external greater than E of cell. ये अगर हम कर देते हैं तो गौर से सुनना, अभी क्या है, इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन यहाँ से इस डायरेक्शन में है बैटरी वालों की। बैटरी वालों की क्या है, ये वाली डायरेक्शन है कॉपर से जिंक की, और सेल वाले इलेक्ट्रॉन की जो डायरेक्शन है वो है जिंक से कॉपर की। अब ताकत किसकी ज़्यादा होगी, बैटरी वाले की ताकत ज़्यादा होगी। बैटरी वाले की ताकत ज़्यादा होगी तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो कहाँ से होगा, कॉपर से जिंक की तरफ। तो फ्लो क्या हो गया, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन जो हो गया वो होगा कॉपर टू जिंक, और फ्लो ऑफ करंट जो होगा वो होगा जिंक टू कॉपर। हाँ, एक और बात करते हैं, अगर हमें इलेक्ट्रॉन फ्लो ऐसे ही कराने हैं कि हम इलेक्ट्रॉन फ्लो करवाना चाह रहे हैं इस डायरेक्शन में, ठीक है, तो इस केस में हो रहे हैं ऐसे कि यहाँ पे क्या हो रहा है, जिंक, देखो इलेक्ट्रॉन जो फ्लो हो रहे हैं, सॉरी ये तो करंट हो गया, इलेक्ट्रॉन जो फ्लो हो रहे हैं, अब क्या होने लग गए, ये कॉपर से जिंक की तरफ फ्लो होने लग गए। पहले क्या हो रहे थे, ये जिंक से कॉपर की तरफ फ्लो हो रहे थे। इस केस में क्या हो रहे थे, जिंक से कॉपर की तरफ फ्लो हो रहे थे, और अब क्या होने लग गया, कॉपर से जिंक की तरफ। तो ये बात हमने देखी, और ये नॉन स्पॉन्टेनियस है। ये क्या है, नॉन स्पॉन्टेनियस है। इसका मतलब ये है, ये खुद से नहीं हो रहा था कि खुद से हमने जिंक को और कॉपर को एक साथ छोड़ दिया, मिला दिया, उनको कनेक्ट कर दिया, तो खुद से वो ऐसा नहीं कर रहे थे कि कॉपर से जिंक की तरफ इलेक्ट्रॉन फ्लो हो। पर हमने जब इस पे इलेक्ट्रिसिटी का अप्लाई किया, बैटरी से करंट इसमें दिया, तो अब क्या होने लग गया, अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जाने लग गए कॉपर से जिंक की तरफ। ये हमने चार्ज को अप्लाई करके कराया है। तो इसी को हम और ज़्यादा डिटेल में देखते हैं। ये वाली चीज़ आप उतार लीजिए और इसको अच्छे से नोट्स बनाइए कॉपी में, और आगे आप फिर उसी में से पढ़ना, ताकि आपको बार बार नोट्स बनाने की ज़रूरत ना पड़े। अब देखिए आगे अगर हम बात करें तो यहाँ से मैं साफ कर रहा हूँ, आप ध्यान रखना।
तो देखिए अब क्या होने लग गया था उस केस में, कॉपर से जिंक की तरफ इलेक्ट्रॉन फ्लो होने लग गए थे, इलेक्ट्रॉन का फ्लो था, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन फ्लो, और ये क्या था, नॉन स्पॉन्टेनियस था, नॉन स्पॉन्टेनियस था जो कि हमने कराया था, नॉन स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन थी, ये केमिकल रिएक्शन थी जो कि हमने कराई है, which is carry out using electricity. तो इस ऐसा करने पे ये जो डिवाइस है, इस डिवाइस का क्या नाम हो जाएगा, इस डिवाइस का नाम हो जाएगा इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। क्या नाम हो जाएगा, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। तो इलेक्ट्रोलाइटिक सेल की आप डेफिनेशन लिखना चाहें तो आप ये लिख सकते हैं कि it is a device which use electricity to carry out non spontaneous chemical reaction. तो ये एक डिवाइस है जो कि यूज होती है नॉन स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन को कैरी आउट करने में यूजिंग इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। तो ये आप डेफिनेशन लिख सकते हैं, हमने पहले बात करी है इसकी। अगर हम अब दोबारा इसको मैं मिटा देता हूँ क्योंकि मेरे को स्पेस चाहिए इधर, ठीक है। देखिए अभी क्या है, हमने देखा कि कॉपर से इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं जिंक की तरफ। तो कॉपर से इलेक्ट्रॉन जिंक की तरफ जब फ्लो होंगे, जब कॉपर इलेक्ट्रॉन देगा तो कॉपर क्या हो रहा है, कॉपर इलेक्ट्रॉन दे रहा है, कॉपर सॉलिड टूट के Cu2 positive aqueous और कॉपर इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो ऐसे हो रहा है। ऐसे ही जिंक इलेक्ट्रॉन अगर ले रहा है तो जिंक कुछ इस प्रकार से इलेक्ट्रॉन ले रहा होगा, ठीक है, Zn solid, ठीक है। देखो कहने का मतलब ये है कि अगर इलेक्ट्रॉन इधर आ रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन अगर यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी किसकी ज़्यादा है, जिसके इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज है तो पॉजिटिव चार्ज वाला ही तो उसके पास जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन जैसे ही आया तो पॉजिटिव चार्ज वाला उसके साथ मिला और ये चीज़ बन गई, ठीक है। सिमिलरली कॉपर ने इलेक्ट्रॉन छोड़ा, अब देखो Cu2 positive तो इलेक्ट्रॉन छोड़ देगा नहीं, ठीक है, क्योंकि Cu2 positive ने तो ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन छोड़ दिया है, तो कौन छोड़ देगा इलेक्ट्रॉन, कॉपर। तो कॉपर सॉलिड ने इलेक्ट्रॉन को छोड़ा है और दो इलेक्ट्रॉन ये छूट गए, यही इलेक्ट्रॉन यूज हो गए इधर, ठीक है।
अगर हम बात करें तो इलेक्ट्रॉन जिसमें से निकलते हैं उसको क्या कहते हैं, उसको हम बोलते हैं ऑक्सीडेशन। उसको क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन। अब देखो ऑक्सीडेशन किस में होने लग गया, ऑक्सीडेशन किस में होने लग गया, कॉपर में। पहले कॉपर में क्या हो रहा था, रिडक्शन, ये रिडक्शन हो रहा था कॉपर में, और यहाँ पे एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है तो इसको क्या कहेंगे, रिडक्शन। अब रिडक्शन किस में हो रहा है, जिंक में। जिंक में अगर रिडक्शन हो रहा है इधर इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में, पर यहाँ पे क्या हो रहा है जिंक में, सॉरी इधर जिंक में यहाँ पे क्या हो रहा था, ऑक्सीडेशन। तो दोनों ही उल्टा हो चुका है सब कुछ, ठीक है। अगर हम ओवरऑल रिएक्शन इसकी लिखना चाहें, ओवरऑल रिएक्शन अगर हम लिखना चाहें तो वो क्या होगी, देखो राइट वाले राइट में जुड़ेंगे, ये आपस में जुड़ेंगे, और ये वाले आपस में जुड़ेंगे। जो राइट में है, इधर राइट में जो है वो लेफ्ट वाले से कैंसिल हो सकता है अगर सेम चीज़ हो तो। ये चीज़ सेम है तो ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो बचा क्या, तो बचा ये Cu solid plus में जिंक 2 पॉजिटिव एक्वस, ठीक है, goes to Cu 2 positive aqueous plus में जिंक सॉलिड, ठीक है। इधर बात समझ में आ गई इतनी। अच्छा, अगर मैं रेड यहाँ पे कैथोड और एनोड पूछूं तो यहाँ पे कैथोड क्या हो जाएगा, देखो ऑक्सीडेशन हो रहा है तो क्या हो जाएगा ये एनोड, ये हो गया एनोड। रिडक्शन हो रहा है तो ये हो जाएगा कैथोड। देखो कैथोड एनोड भी चेंज हो चुके हैं अब, ठीक है। तो इतनी बात हमें समझ में आ रही है, तो गौर से देखना भी क्या हो रहा है, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो इलेक्ट्रोलाइटिक सेल है और गैल्वेनिक सेल है, ये एक दूसरे के ऑपोजिट हैं, ठीक है, ये एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। गैल्वेनिक सेल is opposite, या फिर क्या कह सकते हैं, रिवर्स ऑफ इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। इतनी बात हमें समझ में आ रही है, ठीक है। ये इलेक्ट्रोलाइटिक सेल है जो कि इसका उल्टा है, बिल्कुल आप देख सकते हैं यहाँ पे जिंक सॉलिड है लेफ्ट में और यहाँ पे जिंक सॉलिड है राइट में। यहाँ पे लेफ्ट में Cu2 positive aqueous ion और यहाँ पे राइट में है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे ये Zn2 positive aqueous ion है राइट में और ये इधर लेफ्ट में है। सिमिलरली ये Cu solid इधर राइट में है और यहाँ पे लेफ्ट में है, तो ये ऑपोजिट है। इसको मैं उल्टा करूँगा तो ये बन जाएगी, ठीक है। तो इतनी बात हमें समझ में आ गई है। आगे बात करते हैं कि हम लोग यूज क्या कर सकते हैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का यूज की तरह। तो देखिए इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के यूज की हम बात करते हैं। तो देखिए फर्स्ट यूज अगर हम बात करें, यूजेस ऑफ इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, सही बात है, यूजेस ही है ना, हमें नहीं पता होंगे तो हम पढ़ेंगे क्या, ठीक है। तो पढ़ने में इंटरेस्ट तभी आएगा। तो पहली बात हम करते हैं कि ये क्या करता है, प्रोडक्शन ऑफ वेरियस मेटल, ये बहुत सारी मेटल्स को बनाता है, ठीक है। क्लोरीन गैस भी बनती है, फ्लोरीन भी बना सकते हैं, मतलब बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड बना सकते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड ऑक्साइड, और भी बहुत सारी हम चीज़ें बना सकते हैं, ETC etcetera, ठीक है। सेकंड अगर हम बात करें तो जो सेंसरी सिग्नल होते हैं जो हमारी बॉडी में वर्क करते हैं, सेंसरी सिग्नल, जैसे जो सेल से सेल टू ब्रेन सिग्नल जाते हैं और ब्रेन टू सेल सिग्नल जाते हैं, वाइस वर्षा। उन सिग्नल में भी इलेक्ट्रोकेमिकल सेल की तरह काम होता है, वहाँ पे इसकी अप्लाई ये होता है। आगे हम क्या कर सकते हैं कि आगे हम यहाँ पे कोरिजन को कैसे प्रिवेंट करें वो भी यहाँ पे सीख सकते हैं। प्रिवेंशन Prevention of corrosion. Galvanization वगैरह जो पढ़ी थी वो चीज़ें और भी चीज़ें हम पढ़ेंगे जब आगे हम इस लेक्चर को करेंगे, लेसन को करेंगे, सॉरी।